मूवी की शुरुआत में हम जीन नाम के खतरनाक हत्यारे को देखते हैं, जो एक बहुत बड़ी जेल में होता है। तभी वहाँ पर जेल के गार्ड्स आते हैं। वो जीन को अपने साथ बाहर सभी लोगों के सामने ले जाते हैं। तब जीन को देखकर सभी लोग उसे गालियाँ देने लगते हैं। तभी जेलर सबको बताता है कि दो दिन बाद जीन को फांसी दी जाएगी, जिसे सुनकर सभी लोग बहुत खुश हो जाते हैं। और तभी कहानी शिफ्ट होती है और हमें कुछ समय पहले का सीन दिखाया जाता है, जहां हम एक मार्केट में मछली बेचने वाली एक औरत को देखते हैं। वो वहाँ पर एक बच्चे को जन्म देती है और उसे अपने से दूर फेंक देती है, फिर वापस खड़ा होकर मछलियाँ बेचने लगती है। वो कुछ देर बाद वो बच्चा रोने लगता है, तभी सब लोग उसे देख लेते हैं, जिससे सभी लोग उस औरत पर बहुत गुस्सा होते हैं और उसे अरेस्ट करके फांसी दे दी जाती है। फिर उस बच्चे को अनाथ आश्रम भेज दिया जाता है और वो वही बच्चा है जिसको हमने मूवी के शुरुआत में जेल में देखा था, जिसका नाम जीन था। और अब जीन अनाथ आश्रम पहुंच जाता है, लेकिन वहां पर कुछ बच्चे जीन को मारने की कोशिश करते हैं, पर तभी इस अनाथ आश्रम की मालकिन आकर उन बच्चों को मारने लगती है। फिर धीरे धीरे वक्त गुजरता है और जीन अब पाँच साल का हो जाता है, लेकिन उसने अभी तक एक शब्द भी नहीं बोला था। पर उसके पास एक सूंघने की शक्ति थी, जिससे वो छोटे से छोटी चीज़ को भी सूंघ सकता था और किसी भी चीज़ को सूंघकर बता देता था कि वो क्या है। इसी तरह वो अनाथ आश्रम में समय बिताता है और अब वो तेरह साल का हो चुका था, जिसके बाद अनाथ आश्रम की औरत उसे एक आदमी के पास ले जाकर बेच देती है, जो जानवरों का खाल बेचा करता था। वो जैसे ही वो औरत उसे बेचकर जाने लगती है, तभी कुछ लुटेरे उस औरत को मारकर उसके पैसे ले जाते हैं। दरअसल जीन को कोई भी अपने से दूर करता है तो वो मारा जाता है, जैसे बचपन में उसकी माँ मर गई थी। अब वो आदमी जीन से बहुत काम करवाता है। एक दिन वो जीन को पेरिस के एक बाज़ार में ले जाता है, जहाँ पर जीन को एक खुशबू आती है, जिसका वो पीछा करने लगता है और वहाँ एक परफ्यूम बेचने की दुकान पर पहुँच जाता है, जहाँ बहुत सारे लोग परफ्यूम चेक करके उन्हें खरीद रहे थे। तब उसे वो खुशबू बहुत पसंद आती है। तभी जीन को एक खुशबू आती है और जब उस खुशबू का पीछा करता है तो वो देखता है कि वो खुशबू एक लड़की से आ रही है। तब वो उसके पास जाता है, जिसे देखकर लड़की को लगता है कि जीन भूखा है, इसलिए वो उसे फल देती है। लेकिन जीन उसका हाथ पकड़कर उसको सूंघने लगता है। इससे वो लड़की डर जाती है और वहाँ से भाग जाती है। लेकिन जीन उसे सूंघते हुए फिर एक बार उसके पीछे पहुँच जाता है और जब वो लड़की उसको देखती है तो वो चिल्लाने लगती है, लेकिन तभी जीन उसका मुंह बंद कर देता है ताकि वहाँ के लोग उसे सुन ना ले। और जब सभी लोग वहाँ से चले जाते हैं तब जीन अपना हाथ उसके मुंह से हटाता है, लेकिन सांस बंद होने के कारण वो लड़की मर चुकी थी, जिसे देखकर जीन को काफ़ी दुख होता है क्योंकि वो उसे मारना नहीं चाहता था। और अब उसके मरने के बाद वो खुशबू भी आना बंद हो जाती है। उसके बाद जीन खाल की डिलीवरी देने के लिए इसी शहर के एक आदमी के पास जाता है और वो आदमी काफ़ी साल पहले परफ्यूम व्यापारी था।
लेकिन अब इस शहर में बहुत सारे परफ्यूम के व्यापारी हो गए थे, इसलिए उसका बिजनेस डाउन हो जाता है। और जीन अब यहाँ आता है तो देखता है कि यहाँ पर बहुत सारे परफ्यूम हैं। तभी यहाँ के परफ्यूम को सूंघ कर इनके बारे में उस आदमी को बताता है और साथ ही कई सारे परफ्यूम को मिलाकर उस आदमी के लिए एक परफ्यूम बनाता है और इस परफ्यूम की खुशबू इतनी अच्छी होती है जिससे आदमी उसका आदी हो जाता है। उसके बाद जीन के लिए एक और परफ्यूम बनाता है जिसे सूंघकर उस आदमी को अपनी गर्लफ्रेंड की याद आ जाती है, इसलिए अब वो जीन को उस आदमी से खरीद लेता है ताकि वो उसके लिए परफ्यूम बना सके। फिर जीन को बेचने के बाद वो आदमी भी मर जाता है, जिसके बाद वो आदमी जीन की बनाई हुई परफ्यूम बेचकर पेरिस में फिर से एक बार मशहूर हो जाता है। तब वो आदमी जीन को बताता है कि इस दुनिया में बारह तरह की अलग अलग खुशबू वाले परफ्यूम हैं, पर आज तक कोई तेरहवां परफ्यूम नहीं बन पाया। लेकिन कोई अगर तेरहवां परफ्यूम बना ले तो वो दुनिया का सबसे बेहतरीन परफ्यूम होगा, जिस पर जीन कहता है कि वो ये परफ्यूम ज़रूर बनाएगा। उसके बाद वो आदमी जीन को परफ्यूम बनाने का हर एक तरीका बताता है, लेकिन जीन उसके तरीकों से खुश नहीं था, क्योंकि उसके तरीकों में कुछ ना कुछ कमियां होती है जिससे वो तेरहवां परफ्यूम नहीं बना सकता। और इस बात से वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है, जिससे वो बीमार भी हो जाता है। तब वो जीन को बताता है कि तुम्हें अगर वहाँ परफ्यूम बनाना सीखना है तो तुम्हें फ्रांस के शहर में जाना होगा। लेकिन जाने से पहले जीन उस आदमी को परफ्यूम बनाने का सौ अलग अलग तरीके बता देता है, जिससे वो आदमी एक किताब में लिख लेता है। जिसके बाद जीन फ्रांस के शहर के लिए निकल जाता है और उसके जाते ही उस आदमी का घर गिर जाता है और वो मर जाता है। फिर हम जीन को देखते हैं जो पैदल ही फ्रांस के लिए जा रहा था। कुछ महीने बाद वो फ्रांस पहुंच जाता है। तभी उसे एक बार फिर से वैसी ही खुशबू आती है जैसे उस लड़की से आ रही थी जिसको उसने गलती से मार दिया था। तो वो एक घोड़ा गाड़ी को देखता है जिसमें एक लड़की बैठी हुई थी और उसी से ये खुशबू आ रही थी। फिर जीन उस घोड़ा गाड़ी का पीछा करता है और वो लड़की फ्रांस के आलीशान महल में रहती थी। ये महल एंटोनी नाम के एक आदमी का होता है जो बहुत अमीर था और वो लड़की उस आदमी की बेटी थी जिसका नाम लोरा था। उसके बाद जीन फ्रांस में एक औरतों की फैक्ट्री में काम करना शुरू कर देता है। वहाँ पर वो जानवरों की चर्बी से खुशबू निकालने के दो तरीके सीखता है, जिसके बाद वो तरीका इंसानों के ऊपर करने का सोचता है। इसलिए वो एक लड़की को अगवा करके मार देता है और फिर उससे जो तरीका सीखा था उनमें से एक तरीका इस्तेमाल करके वो परफ्यूम बनाने लगता है, लेकिन वो पूरी तरह असफल हो जाता है। उसके बाद वो एक और लड़की को बुलाता है जिसे मारकर वो दूसरे तरीके का इस्तेमाल करता है और इस बार वो कामयाब हो जाता है। इसका मतलब वो लड़कियों की स्किन से खुशबू निकालने का तरीका अच्छे से सीख गया था। उसके बाद वो तेरह बोतलों को निकालता है, क्योंकि वो लड़कियों की स्किन से अलग अलग तरह के परफ्यूम बनाना चाहता था। इसलिए वो लोरा की पार्टी में जाकर उसे अगवा करने की कोशिश करता है, पर वो ऐसा नहीं कर पाता। लेकिन इसी पार्टी से दो लड़कियां गायब हो जाती है, जिसके बाद हम देखते हैं कि जीन ने उन दोनों लड़कियों से दो अलग अलग खुशबुओं के परफ्यूम बना लिए थे।
फिर इसी तरह जिन एक के बाद एक लड़कियों को मारकर परफ्यूम बनाने लगता है, जिसके बाद वो बारह अलग अलग खुशबुओं के परफ्यूम बना लेता है। वहीं शहर से एक एक करके लड़कियाँ गायब होने पर शहर में हलचल मच जाती है और सब अपने घरों के बाहर ताला लगाना शुरू कर देते हैं। तभी हम लोरा के पिता एंटोनी को देखते हैं, जो शहर के एक मीटिंग में बताते हैं कि अभी तक जितनी भी लड़कियाँ की डेड बॉडी मिली है, उनके शरीर पर कोई भी ज़ोर ज़बरदस्ती के निशान नहीं थे। यानी जो भी लड़कियाँ को पकड़कर मार रहा है, उसका मकसद कुछ खास है। इसी दौरान वहाँ पर एक आदमी आता है, जो सभी को बताता है कि वो आदमी पकड़ा गया है, लेकिन एंटोनी को विश्वास नहीं होता कि इतनी जल्दी वो शातिर कातिल पकड़ा जाएगा और उसे अपनी बेटी लोरा की बहुत फ़िक्र होती है, इसलिए वो अपनी बेटी को लेकर फ्रांस शहर में चला जाता है। लेकिन जब वो जा रहा होता है, तब जीन को उसकी खुशबू से पता चल जाता है कि लोरा शहर से बाहर जा रही है, इसलिए वो उसका पीछा करना शुरू कर देता है। तब जीन के जाने के बाद वहाँ एक आदमी को उसके रूम में लड़कियों के बाल मिलते हैं। तब वो पुलिस वालों को बुलाकर रूम की छानबीन करवाता है। तभी उन्हें सारी लड़कियों के कपड़े और बाल मिलते हैं, जिससे उन्हें पता चल चुका था कि असली कातिल जीन है। दूसरी तरफ हम एंटोनी और लोरा को देखते हैं, जो दूसरे रिश्तेदार के घर में रुके हुए थे। तभी रात में एंटोनी लोरा के रूम में ताला लगाकर चाबी अपने पास रख लेता है, लेकिन जब वो सो जाता है तो वहाँ पर जीन आता है और एंटोनी के पास से चाबी लेकर लोरा के कमरे में जाता है। फिर अगली सुबह एंटोनी देखता है कि उसकी बेटी कमरे में नहीं है, इसका मतलब जीन ने आखिरी परफ्यूम बना लिया था। उसके बाद वो उन सभी परफ्यूम को मिलाकर तेरहवां परफ्यूम बना लेता है। वहाँ पर सिपाही आकर जीन को पकड़ लेते हैं। तभी कहानी वापस प्रेजेंट में आती है। इसके बाद जीन को फांसी दी जाएगी और शहर के सभी लोग यहाँ पर इकट्ठे हो जाते हैं। तभी जीन वहाँ पर आता है और अपनी बनाई हुई परफ्यूम खुद पर लगाता है और जब वो उस आदमी के पास जाता है जो उसको फांसी देने वाला था, तभी वो आदमी जीन के कदमों में गिर जाता है और कहता है कि जीन बेकसूर है। जीन के जिस्म से जो तेरहवें परफ्यूम की खुशबू निकल रही थी, उस खुशबू से सभी लोग मदहोश हो जाते हैं। उसके बाद जीन वो परफ्यूम एक रुमाल पर लगाकर हवा में लहराता है। वहाँ मौजूद सभी लोग मदहोश हो जाते हैं और सभी लोग एक दूसरे से प्यार करना शुरू कर देते हैं। लेकिन तभी लोरा के पिता जीन को मारने के लिए एक तलवार लेकर वहाँ पर आ जाते हैं, लेकिन वो भी इस खुशबू की वजह से उसे मार नहीं पाते और वो जीन को अपना बेटा मान लेते हैं। लेकिन तभी जीन को वही लड़की दिखाई देती है जिसको उसने सबसे पहले मार दिया था। तब वो सोचता है कि अगर उसने उसे नहीं मारा होता तो वो उसके साथ रह पाता और प्यार कर पाता। तभी जीन को अपनी गलती का एहसास होना शुरू हो जाता है, इसलिए वो यहाँ से चला जाता है और उसी मार्केट में आ जाता है जहाँ जीन का जन्म हुआ था। फिर वो सारा परफ्यूम अपने ऊपर डाल लेता है। तभी वहाँ पर मौजूद सभी लोग उस खुशबू से अपना होश खो देते हैं और जीन के ऊपर चढ़कर उसे नोचने लगते हैं, जिससे जीन मारा जाता है। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है।